तो अगर आप भी अपने Android smartphone की स्क्रीन को cast करना चाहते हैं अपने Android TV पे, उसके लिए सबसे पहले जाइए आप गूगल प्ले स्टोर पे और वहाँ से सर्च मार के इंस्टॉल करिए cast फॉर Chromecast. आपको सबसे ऊपर एक app दिखेगी और आप इस app को अपने phone के अंदर इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद मेक श्योर कि आप सेम वाईफाई से कनेक्टेड हो अपने Android TV पे, जिस TV पे आप अपने Android phone की स्क्रीन को cast करना चाहते हैं वो और आपका जो Android phone है वो सेम वाईफाई कनेक्शन से, वाईफाई नेटवर्क से कनेक्टेड हो। उसके बाद आप पीछे आइए और इस app को टर्न ऑन कर लीजिए। जैसे आप इस app को खोलेंगे आपको कुछ इस तरीके की स्क्रीन दिखेगी और यहाँ पे आपको टॉप राइट साइड पे दिखेगा कंटिन्यू टू app. उस पर जैसे आप क्लिक करेंगे ऐसा करके आपको एक यूआई दिखेगा। सबसे ऊपर आपको दिखेगा नो डिवाइस फाउंड और उसके आगे आपको दिखेगा कनेक्ट का ऑप्शन। कनेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए और यहाँ पे आपका अवेलेबल उस वाईफाई नेटवर्क से जितने भी TV आपके जिस भी रूम में कनेक्टेड हैं वो सारे की सारी यहाँ पे लिस्ट आपको दिख जाएगी। तो मेरे रूम के अंदर जो TV है वो फैमिली रूम TV के नाम से सेव है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा और क्लिक करते ही कुछ सेकंड्स में आपको ऊपर फैमिली रूम TV कनेक्टेड दिखना शुरू हो जाएगा और उसके नीचे आपको दिखेगा स्क्रीन mirroring. आप स्क्रीन mirroring के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ से आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शन दिखेगा जहाँ पे आपको ये इस app को खरीदने के लिए बोलेगा, लेकिन आपको ऊपर की तरफ एक क्रॉस का एरो दिखेगा। आप क्रॉस वाले एरो के ऊपर क्लिक कर सकते हैं और यहाँ से आपको नीचे ऑप्शन दिखेगा स्टार्ट mirroring का। आप जैसे ही स्टार्ट mirroring पे क्लिक करेंगे आपको दिखेगा गेट प्रीमियम और वॉच ऐड। तो आप सिर्फ एक मिनट का या थर्टी सेकंड का कोई एक ऐड दिख के इस फीचर को आप अनलॉक कर सकते हैं। तो मैं क्लिक करता हूँ वॉच ऐड के ऊपर। जस्ट अ रिमाइंडर, कई बार ये app जो है आपको काफ़ी वाहियात से जो ऐप्स हैं जैसे कि टैंगो चैट वाली जो ऐप्स हैं उसकी ऐड जो है आपको दिखाती है। तो इस app को अगर आप लोगों के सामने cast कर रहे हैं तो I will suggest कि आप उस स्क्रीन को, इस ऐड को चेक करने से पहले उस स्क्रीन को लोगों को मत दिखाइए, वरना बहुत ही वियर्ड सिचुएशन हो जाएगी आपके लिए। जब ऐड आपका ख़त्म हो जाएगा आपको ऊपर दिखेगा रिवॉर्ड ग्रांटेड। आप रिवॉर्ड ग्रांटेड के ऊपर क्लिक कर सकते हैं और उसके बाद आपको ऑप्शन दिखेगा cast का, जहाँ पे आपको वो फैमिली रूम TV का ऑप्शन दिखाई देगा और आप इसके ऊपर क्लिक कर सकते हैं। और जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे दिखाई देगा सेट रिकॉर्डिंग और कास्टिंग स्टार्ट नाउ। आप यहाँ पे स्टार्ट नाउ के ऊपर क्लिक कर दीजिए और जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपका फैमिली रूम TV कनेक्टेड दिखाई देगा और आपके TV के ऊपर, Android TV के ऊपर वो स्क्रीन जो है, आपके mobile Phone की स्क्रीन जो है वो दिखनी शुरू हो जाएगी। अब आप किसी भी गैलरी के ऊपर जा सकते हैं और वहाँ से कोई भी video जो आप चलाना चाहते हैं आप वहाँ से चला के अपने Android TV के ऊपर चेक कर सकते हैं with sound.
तो सारी चीज़ें, सबसे सुंदर देश अगर इस दुनिया में कोई है वो भारत देश है। भगवान ने जब इस दुनिया को बनाया होगा।
इस app की मुझे एक बात जो अच्छी लगी कि आपका जो sound है वो आपके TV से ही आता है, आपके mobile Phone से नहीं आता, जो आईफोन के अंदर से पेड वर्जन के अंदर अवेलेबल है। तो इतने आसान तरीके free में और इस app की मदद से आप अपने Android mobile phone की स्क्रीन कास्टिंग किसी भी Android TV में कर सकते हैं, अपनी प्रेजेंटेशंस या फिर अपनी Videos या फिर अपने phone की photos को दिखाने के लिए।